Hello to all my dear students, my name is Sumit Rana. बच्चों आप सभी का हमारे SSR nursing classes में बहुत बहुत स्वागत है। तो जितने भी बच्चे हमारे यहाँ पर nursing classes करने के लिए जुड़े हुए हैं या जो नर्सिंग कर रहे हैं, bsc nursing हो या anm हो या gnm हो, तो उन सभी लोगों के लिए यहाँ पर जो नर्सिंग के लिए क्लासेस हैं वो रेगुलर फॉर्म में अब आने, आने वाली हैं आप सभी लोगों के बीच में। तो आज का जो ये हमारा पहला लेक्चर है ये आपका एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के अंतर्गत एक चैप्टर रखा गया है जो कि सेल से रिलेटेड है, ठीक है। और सेल के ऊपर आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, ठीक है। या तो उसमें मियोसिस पूछा जाता है, माइटोसिस पूछा जाता है, या सेल के इंट्रोडक्शन के ऊपर कुछ ना कुछ क्वेश्चन आ सकता है आपका, या जो है ना जो सेल का डिस्कवरी हुआ है, या सेल प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या है, या उसके अंदर जो सेल ऑर्गेनल्स हैं उनके आधार पर क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पर सेल के टॉपिक को पूरा डिस्कस करेंगे, पूरा कवर करेंगे और सेल का ये पहला लेक्चर हम लोग लेकर के आए हैं जिसके अंतर्गत हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आज डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो Introduction Of Cell को हम लोग आज देखेंगे आज के लेक्चर में, और बड़ा मजा आने वाला है इन सारी क्लासेस को करने के लिए। आप लोग जो है ना हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे जो भी वीडियो लेक्चर यहाँ पर मैं अपलोड करूंगा या मैम के द्वारा जो भी आपकी वीडियो लेक्चर अपलोड करे जाएंगे वो सबसे पहले आप तक पहुंचेंगे, ठीक है बच्चों। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, और ये क्लास है हमारी सेल के ऊपर। तो बहुत सारा दिमाग में क्वेश्चन रहता है कि सेल होती क्या है। पहली बात तो मैं आपको यहाँ पर बेसिक लेवल समझा दूं कि जो कोशिका है, ठीक है, जो सेल है, इसको क्यों पढ़ना जरूरी है। देखिए, कोई भी इंडिविजुअल हो, चाहे वो प्लांट हो, चाहे वो एनिमल हो, कोई भी ऑर्गेनिज्म हो या माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो, हर एक ऑर्गेनिज्म किससे मिलकर के बना होता है? सेल से मिलकर के बना होता है। और हमको जब सेल के बारे में ही नहीं पता होगा तो फिर आगे के जो इतने बड़े बड़े सिस्टम हैं, ठीक है, एनाटॉमी के अंतर्गत डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, रेस्पिरेटरी सिस्टम हो गया, सर्कुलेटरी सिस्टम हो गया, है ना, रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो गया, या जितनी भी डिजीज कॉज कॉजिंग बैक्टीरिया या डिजीज कॉजिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, बायोमोलिक्यूल्स हैं, इनके बारे में हम नहीं समझ पाएंगे। तो जो बेसिक नीड या बेसिक रिक्वायरमेंट होती है उसको हम लोग सबसे पहले फुलफिल करते हैं। जैसे कि एक बिल्डिंग बनाने के लिए, है ना, आप अपना घर बनवाते हैं, पिताजी ने बनवाया होगा, आपने नहीं, लेकिन आप भी कभी मम्मी पापा बनेंगे, don't worry, लेकिन जब आप बनेंगे तो आपको भी जिम्मेदारी अपनानी पड़ेगी। तो आप जब कभी अपना घर बनवाएंगे तो सबसे पहले घर बनवाने में क्या करते हैं हम लोग, नींव भरवाते हैं, उसकी जो नींव होती है वो भरते हैं। फिर उसके बाद में उस नींव के आधार पर यह तय किया जाता है कि कितनी लंबी बिल्डिंग आप यहाँ पर इसमें बना सकते हैं। तो उसी तरीके से हमारी एजुकेशन है। एजुकेशन में भी आपको स्टेप बाय स्टेप ही पढ़ना होगा, जिसमें आप सबसे पहले उन टॉपिक्स को पढ़ेंगे जिनसे आपको समझ में आना ही है या वो टॉपिक उनका आधार है, ठीक है, आगे के टॉपिक के आधार वाले टॉपिक्स हैं उनको पढ़ना रहेगा। तो सेल एक ऐसा ही टॉपिक है जो पूरे ऑर्गेनिज्म को समझने के लिए या पढ़ने के लिए आपको ये आना जरूरी है, ठीक है। तो सेल क्या होती है, ठीक है, तो हम कॉमन लैंग्वेज में अगर पूछें what is cell, तो आप कहेंगे cell is the structural, functional and genetical unit of life. जो कोशिका होती है वो जीवन की संरचनात्मक, क्रियात्मक और आनुवांशिकी की इकाई मानी जाती है या इकाई होती है, या हमारे बॉडी की एक फंडामेंटल यूनिट होती है। यानी कि हमारे बॉडी का जो फॉर्मेशन हुआ है, इतना बड़ा सा आपका शरीर जो है, ये किससे मिलकर के बना? ये सेल से ही मिलकर के बना है। अगर आप डिटेल में पढ़ें तो आप जानेंगे, आपने देखा होगा जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंतर्गत जो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस होता है उसमें सेल के बीचों, सेल के बीच में ही क्या होता है, फ्यूजन होता है। लाइक मेल गैमीट सेल होगा, एक फीमेल गैमीट सेल होगा। Male gamete cell are called sperm and female gamete are called ovum या एग या ऊटिड या ऊसाइट, इसको कुछ भी आप नाम दे सकते हैं। तो इन दोनों के बीच में जब फ्यूजन होता है और फ्यूजन के बाद में जब दोनों के न्यूक्लियस आपस में मिलते हैं तो जो प्रोसेस कहलाता है इसी को हम फर्टिलाइजेशन कहते हैं, और जाइगोट बनता है। जाइगोट फर्दर डिवाइड करके क्या बनाता है, एम्ब्रियो में तब्दील हो जाता है। अभी इसके बीच में एम्ब्रियो जो एम्ब्रियोलॉजी के अंतर्गत जो डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो है वो बात की बात है, लेकिन हम सीधे डायरेक्ट आते हैं कि जो सेल यूनाइट होकर के जाइगोट बनाया, जाइगोट ने क्या बनाया, एम्ब्रियो बनाया। एम्ब्रियो जो है वो डेवलप करके क्या बनाता है, विद इन नाइन मंथ के अंदर क्या बनाता है, एक इंडिविजुअल, एक बेबी, एक ऑफस्प्रिंग का फॉर्मेशन कर देता है फीमेल बॉडी के उम में, यूट्रस में, ठीक है। तो ये जो डेवलपमेंट हो रहा है ये हुआ किससे, एक सेल से ही हुआ है भाई, एक सेल से ही ये इतना बड़ा डेवलपमेंट हुआ और इतने बड़े आज हम दिख रहे हैं। तो वही तो पढ़ना है। तो कोशिका शरीर की संरचनात्मक, that means cell is the structural, structural that means हमारे बॉडी का स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, सेल से ही तो मिलकर के बना है। फंक्शनल, हमारे बॉडी के अंदर जितने भी फंक्शन हो रहे हैं वो सेल के द्वारा ही होते हैं या सेल के द्वारा ही कराए जाते हैं। स्पेसिफिक फंक्शंस लाइक रेस्पिरेशन की बात, सेलुलर रेस्पिरेशन की बात करें जिससे हमें एनर्जी मिल रहा है तो सेल के अंदर हो रहा है। प्रोटीन जो फॉर्म हो रहा है कहाँ बनना है, सेल के अंदर ही तो बनना है। प्रोटीन फॉर्म कहाँ हो रहा है, सेल के अंदर बनना है। भाई आपको पता है राइबोसोम्स के द्वारा, एमआरएनए के द्वारा, है ना, और अमीनो एसिड्स के द्वारा मिलकर के प्रोटीन का फॉर्मेशन हो जाता है और वो हमारे बॉडी में स्टोर्ड हो जाता है, बराबर। आप अगर हम बात करते हैं किसकी, बॉडी के ग्रोथ की, है ना, आपने देखा कि कभी आप पतले होते हैं तो कभी आप बहुत मोटे हो जाते हैं आने वाले टाइम में। कुछ लोग बहुत बहुत मोटे होते हैं तो उनके बॉडी का ग्रोथ, ग्रोथ तो हो रहा है ना, किसमें, देखिए हाइट में ग्रोथ, ग्रोथ कहने का मतलब हाइट नहीं होता है, ग्रोथ कहने का मतलब होता है हमारे बॉडी के अंदर जो सेल डिवीजन कर रही हैं, राइट, और उन सेल डिवीजन करने से जो बॉडी का साइज इंक्रीज होता है दैट इज कॉल्ड ग्रोथ, ठीक है, इसी को हम ग्रोथ कहते हैं। तो ये जो ग्रोथ हो रहा है या जो बॉडी का जो वेट बढ़ रहा है वो किसके कारण बढ़ रहा है, सेल के डिवीजन से। तो ये फंक्शनल भी हो गया। और जेनेटिकल यूनिट कहने का मतलब क्या होता है, जेनेटिकल कहने का मतलब होता है वंशागत, यानी हमारे अंदर जितने भी कैरेक्टर्स हैं, आपको पता है मम्मी और पापा के मेल गैमेट मिले और फीमेल गैमेट मिले तभी तो आपस में आपस में मिलकर के हम लोग बने, है ना। जब मेल और फीमेल गैमीट्स फ्यूज होते हैं तो उनके अंदर क्रोमोसोम्स के अंदर, उनके गैमीट्स के क्रोमोसोम में क्या पाए जाते हैं, जेनेटिक इंफॉर्मेशन पाई जाती है। और वो जेनेटिक इंफॉर्मेशन पिता के कैरेक्टर और माता के कैरेक्टर को हमारे अंदर लेकर के आते हैं, यानी कि हम उससे बने हैं ना, तो हमारे अंदर मम्मी और पापा दोनों के क्या है, कैरेक्टर्स हैं। तो दैट इज कॉल्ड जेनेटिकल, क्योंकि मम्मी और पापा के भी कैरेक्टर तो ट्रांसमिट हो रहे हैं, तभी तो आप मम्मी पापा के ही बच्चे कहलाते हो, तभी तो हो, क्योंकि आपके अंदर हमारे अंदर उनके कैरेक्टर्स मिलते हैं, उनके कैरेक्टर हैं, genetic character, right, specific character जो होते हैं वो हमारे अंदर आते हैं, तो जेनेटिकल यूनिट ऑफ लाइफ कह दिए इसको। सेकंड पॉइंट देखिए बच्चों लिखा हुआ है, it is mass of protoplasm surrounded by selective permeable membrane. Cell जो होता है वो एक प्रकार का मास ऑफ प्रोटोप्लाज्म है। प्रोटोप्लाज्म एक ऐसा, आप अगर आप देखिए, पहली बात तो सेल को नेकेड आई से नहीं देख सकते हैं आप, ये बहुत ही माइन्यूट साइज की होती है, ठीक है, इसको विदाउट माइक्रोस्कोप आप नहीं देख सकते हैं। लेकिन जब आप माइक्रोस्कोप में इसको देखेंगे, एनालिसिस करेंगे, तो आप देखेंगे कि सेल के अंदर कुछ फ्लूइड लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट हैं और डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनल्स प्रेजेंट है। आप माइक्रोस्कोप में जब देखेंगे तो उसमें दिखाई पड़ेगा, एकदम क्लियरली फॉर्म में दिखाई पड़ता है। लैब के अंदर आपके जो है ना सर लोग या मैम लोग जब डिसेक्शन कराएंगे या प्रैक्टिकल कराएंगे तो उस समय आपको दिखाया जाता होगा, ठीक है। तो उसमें आपने देखा होगा कि ये जो एक, एक ऐसा मास होता है जिसको चारों तरफ से सेलेक्टिवली परमेबल मेम्ब्रेन घेरे रहती है, ठीक है, selective permeable membrane. What is the meaning of selective permeable membrane? This membrane are also known as, this membrane, uh, this membrane are also called as या known as what? Per, uh, plasma membrane या सेल मेम्ब्रेन, राइट। इसी को ही हम लोग कोशिका झिल्ली या प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। और ये सेलेक्टिवली परमेबल होती है। सेलेक्टिवली परमेबल कहने का मतलब क्या होता है, कुछ ऐसे सब्सटेंस को ही ये सेल के अंदर इंटर देगा जिनका सेल के अंदर रिक्वायरमेंट होगा। हर एक सेल को या हर एक सेल के अंदर कोई ऐसा नहीं है कि कोई भी बंदा है या कोई भी सब्सटेंस है अपना मुंह उठाया और चल दिया कि भैया मुझे अंदर ले लो, ऐसा नहीं है। सेलेक्टिव कहने का मतलब होता है किसी सब्सटेंस को सेलेक्ट करके सेल के अंदर उसको पहुंचाना, ठीक है। और ये किसकी जिम्मेदारी होती है, सेल मेम्ब्रेन की होती है। अब ये कैसे होता है, किस तरीके से होता है, जब हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन पढ़ाएंगे आपको तो वहां पर समझाएंगे, राइट। एक टर्म देखिए यहां पर लिखा हुआ है साइटोलॉजी, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, या इसी को हम लोग बोलते हैं सेलुलोलॉजी। मैं आप सभी को यहां पर जो क्लास प्रोवाइड करूंगा, मेरा एक सीधा सिद्धांत रहता है कि मैं जो भी क्लासेस लूंगा वो आपका बेसिक लेवल से लेकर के एडवांस लेवल की तरफ रहेगा। ऐसा नहीं कि मैंने उठाया कंटेंट अपलोड कर दिया खत्म बात। आप लोगों को एग्जाम ओरिएंटेड तो मैं पढ़ा ही रहा हूं, ऐसा नहीं, लेकिन आपको आता क्या है, आपको नॉलेज क्या है, उसके बारे में आप कितना डीप जानते हैं, ये हमारी क्लास में आपको मिलेगा, ठीक है। तो साइटोलॉजी या सेलुलोलॉजी कहने का मतलब क्या होता है, देखिए साइटो और साइटोलॉजी जो टर्म लिया गया है एक ग्रीक शब्द है, यूनानी शब्द है, जिसको हम लोग जिसके अंतर्गत इसको इंक्लूड किया गया है। तो साइटोलॉजी में जो साइटो का मीनिंग होता है, साइटो का मीनिंग जो लिया गया वो साइटोस से लिया गया, और साइटोस कहने का मतलब होता है सेल, और लॉजी का जो मतलब होता है इसको लोगस से लिया गया है और लोगस का मतलब होता है स्टडी। तो हम कह सकते हैं study of cell, study of cell are called cytology. अब स्टडी ऑफ सेल में हम क्या पढ़ेंगे? तो स्टडी ऑफ सेल में हम उसका स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, उसका फंक्शन पढ़ेंगे और सेल के अंदर जितने भी ऑर्गेनेल्स हैं उनके बारे में डिस्कस करते हैं। इन सभी का अध्ययन करना, इन सभी का स्टडी क्या कहलाता है? साइटोलॉजी कहलाता है। तो study of cell structure and function और ऑर्गेनेल्स आर कॉल्ड साइटोलॉजी। देखिए अब इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पर है कि the word cell is derived from cellula, यानी कि जो सेल टर्म डेराइव हुआ है, सेल शब्द जो बना है या निर्मित हुआ है वो किससे हुआ है? सेलुला से हुआ है। और इसका मीनिंग होता है, एक्चुअल मीनिंग जो होता है वो होता है हॉलो कैविटी, खोखली गुहा। देखिए मैं यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश दोनों इसलिए लेकर के चल रहा हूँ कि कुछ हमारे इंग्लिश मीडियम के बच्चे होंगे तो उनको तो नोट्स के थ्रू यहाँ पर वो समझ लेंगे, लेकिन जो हमारे यूपी बोर्ड के बच्चे हैं या हिंदी मीडियम के जो बच्चे हैं वो डायरेक्ट अभी उन्होंने एडमिशन लिया है एएनएम में, जीएनएम में या नर्सिंग में। एएनएम जीएनएम तो हिंदी में ही होता है, लेकिन bsc nursing में अगर आपने लिया है तो इंग्लिश में टोटल है और आप वहां से आए हैं तो धीरे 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 आप हैबिचुअल बनेंगे इन सब चीज़ों के लिए, ठीक है। तो आपको कंफ्यूजन ना हो, मैं यहाँ पर टर्म्स आपको बताए दे रहा हूँ इजीली, लेकिन आप याद इंग्लिश में ही करेंगे, फोकस इंग्लिश में ही करिए क्योंकि एग्जाम आपको इंग्लिश में ही लिखना है। तो the, the word cell is derived from the cellula and cellula which means hollow cavity, right, okay. अब हम बात करते हैं डिस्कवरी ऑफ सेल। अब थोड़ा सा सेल के ऊपर और डीप जाते हैं। भाई सेल जो है वो तो समझ में आता है, सेल डिवाइड करके टिश्यू बनाता है, टिश्यू जो है ना यूनाइट करके आ, क्या बनाते हैं, ऑर्गन बनाते हैं, है ना। टिश्यू यूनाइट करके ऑर्गन बनाते हैं, ऑर्गन यूनाइट करके ऑर्गन सिस्टम बनाता है, ऑर्गन सिस्टम यूनाइट करके बॉडी का फॉर्मेशन करता है। इनफ, खत्म हो गई बात। लेकिन एक्चुअल में जो सेल है वो आया कहां से, उसका डिस्कवरी कैसे हुआ, उस पर भी थोड़ा सा हम चर्चा करेंगे। ऐसे टक से छू करके वापस आ जाएंगे, वो कहते हैं ना कि मौत को छू करके वापस आ गए, तो सेल को छू करके वापस आ जाएंगे, फिर हम लोग अपने टॉपिक पे बात करेंगे। देखिए पहला पॉइंट यहां पर लिखा हुआ है the cell was first discovered by Robert Hooke. आपको याद होना चाहिए, पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप नीट का भी प्रिपरेशन अगर साथ के साथ कर रहे हैं, आप नर्सिंग कर रहे हैं, और हो सकता है कि आप अपना नीट का भी एग्जाम क्वालिफाइड करना चाहिए, कोई भी एग्जाम अगर एमसीक्यूज बेस होगा तो उसमें ये क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। तो आगे की प्रिपरेशन के लिए आप अपनी तैयारी अभी से करना स्टार्ट कर दो। तो the cell was discovered by Robert Hooke. सबसे पहले जो सेल डिस्कवर्ड की गई थी वो रॉबर्ट हुक द्वारा की गई थी in 1665 from thin piece of cork. एक कॉर्क, एक लकड़ी होती है, कॉर्क क्या एक लकड़ी है, एक वुड है, ठीक है, जो कि पुराने समय में जो वाइन होती है ना, उसकी वाइन की बोतल को बंद करने के लिए इसे डांट बनाई जाती थी, है ना, ढक्कन जिसको कहते हैं, कैप।
वो बना करके उसमें लगाते थे। तो अब पीस ऑफ कॉर्क, इस कॉर्क को इन्होंने देखा था और देख करके इन्होंने इसको ऑब्जर्व किया था। क्या देखा था? ही ऑब्जर्व कॉर्क सेल, इन्होंने कॉर्क सेल वॉल को देखा था। He observe cork cell wall under self build microscope, अपने द्वारा स्वनिर्मित माइक्रोस्कोप के द्वारा इन्होंने कॉर्क सेल वॉल को देखा था, in which the saw structure similar to honeycomb, ठीक है। और इन्होंने देखा कि इसके अंदर जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहे हैं वो एकदम किसकी तरह है, हनीकॉम्ब। हनीकॉम्ब का मतलब समझते हो बच्चों, मधुमक्खी के छत्ते की तरह, ठीक है। मधुमक्खी का छत्ता जिस तरीके से हेक्सागोनल शेप में इस तरीके से बना होता ना, हनीकॉम्ब का जो स्ट्रक्चर होता है वो कुछ इस तरीके से आप देखेंगे, है ना, हेक्सागोनल शेप होता है और इसी के अंदर हनी हमको मिलता है, शहद जिसको कहते हैं। इसके बहुत बेनिफिट होते हैं हमारे लिए और वैक्स भी यहाँ से प्राप्त होता है। <coughs> Sorry, honeycomb and he given the and he given a name to structure of cellula, ठीक है। और इन्होंने जो नाम दिया था इस स्ट्रक्चर को, ठीक है, इस स्ट्रक्चर को उसका नाम क्या था, सेलुला। सेकेंड पॉइंट, अच्छा एक बात और, रॉबर्ट हुक ने लिविंग सेल को खोजा, लिविंग सेल की डिस्कवरी की या नॉन लिविंग सेल की डिस्कवरी की? तो आप कहेंगे सर रॉबर्ट हुक ने नॉन लिविंग सेल की डिस्कवरी की, because cell wall कैसी होती है, नॉन लिविंग होती है, और प्लांट की कॉर्क से इन्होंने देखा था ना, कॉर्क से, अ पीस ऑफ कॉर्क से इन्होंने देखा था, सो वो सेल वॉल कैसी होती है, नॉन लिविंग होती है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है the cell pictures was publish in the book, इन्होंने सेल के पिक्चर्स को पब्लिक किया and book is name of Micrographia by Robert Hooke. तो रॉबर्ट हुक के द्वारा अपनी पुस्तक माइक्रोग्राफिया में इन्होंने सेल को जो देखा था उसकी पिक्चर को पब्लिश किया था और ये पिक्चर कुछ इस तरीके से आपको उसमें देखने को मिलेगी। Next point is the detailed study of cell was possible only when the electron microscope was discovered later. जब बाद में इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप डिस्कवर किया गया तब सेल का डिटेल्ड स्टडी हमको पॉसिबल हुआ, right. Next point is living cell was first discovered by, अभी नॉन लिविंग सेल डिस्कवर्ड किया रॉबर्ट हुक ने, एंड लिविंग सेल कौन देखा, तो वो देखे थे एंटोनी वॉन लीवेनहॉक। ये कुछ ऐसे नाम हैं जिनको आपको पता ही होना चाहिए और ये आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा ही था, ठीक है। Antony van Leeuwenhoek in 1674 he name the living cell as animalcule, और इन्होंने जो नाम दिया था लिविंग सेल का वो क्या था, एनिमल क्यूल रखा था। ये बात आप याद रखिएगा बच्चों, ठीक है। इन्होंने जो नाम दिया था वो क्या दिया था, एनिमल क्यूल्स। और एक्चुअल में इन्होंने क्या देखा था, एंटोनी वॉन लीवेनहॉक ने, इन्होंने माइक्रो ऑर्गेनिज्म को डिस्कवर किया था, एक्चुअल माइक्रो ऑर्गेनिज्म को देखा था। अब सेल का और फर्दर डिटेल स्टडी पढ़ने से पहले हम कंपोनेंट ऑफ सेल देख लेते हैं, सेल बनी किस किस की होती है, है ना।
तो जो कंपोनेंट हैं सेल के वो कौन कौन से हैं बच्चों, इसको समझना है। तो देखिए सेल में जब आप ऑब्जर्व करेंगे, अगर आप एक सेल को लें और सेल को कैसे लेंगे आप, भैया हमको सेल दे दो, मार्केट में जाओगे लोगे? नहीं भैया, हम क्या करेंगे, अपने बॉडी के या किसी भी ऑर्गेनिज्म के बॉडी के या प्लांट के किसी बॉडी पार्ट से, मतलब किसी भी पार्ट से एक छोटा सा कट पीस आप लेंगे, किसका, टिश्यू का, a cut piece of tissue, a body part किसी भी ऑर्गेनिज्म का, और लेने के बाद में उसको स्लाइड के ऊपर रख के आप माइक्रोस्कोप में उसको ऑब्जर्व करेंगे और उसमें से आप सेल को डिफरेंशिएट करेंगे, अलग करेंगे। और फिर जब आप उसको देखेंगे, एनालिसिस करेंगे, तो सेल में सबसे बाहर की तरफ, अब आप कोई भी चीज देखेंगे तो सबसे पहले क्या देखते हैं हम, बाहर का स्ट्रक्चर देखते हैं, अंदर तो बाद में जाते हैं। तो कहते हैं ना बाहर से आप अच्छे हैं, अंदर से क्या पता अच्छे हैं कि नहीं, और बाहर से खराब है तो अंदर से कहते हैं कि दिल कितना अच्छा है उसका, है ना, बाहर से तो रूड है बट दिल बहुत सॉफ्ट है, ऐसा कहते हैं ना। तो बिल्कुल ऐसे ही सेल के साथ में कि बाहर से आप सबसे पहले सेल को देखोगे तो क्या दिखेगा बच्चों, सबसे पहले आपको उसके अंदर सेल की बाउंड्रीज दिखेगी, राइट। बाउंड्री कहने का मतलब कि आपको उसके चारों तरफ, आपको उसके चारों तरफ एक कवरिंग दिखाई पड़ेगी सबसे पहले, राइट। तो सेल बाउंड्री कहेंगे। अभी अपन ने बोला सेल बाउंड्री, सेल बाउंड्रीज। अब सेल बाउंड्री कहने का मीनिंग क्या हो गया, अब आपको पता है कि इस पूरे वर्ल्ड में, इस पूरी पृथ्वी पर केवल और केवल कुछ ही ऑर्गेनिज्म या तीन टाइप के ऑर्गेनिज्म ही क्या है, सर्वाइव करते हैं। एक तो प्लांट्स जो लिविंग है, ठीक है, इस पूरे वर्ल्ड में तीन टाइप के ऑर्गेनिज्म ही लिविंग है। एक प्लांट्स हो गए, दूसरे एनिमल्स हो गए, और तीसरे जो होते हैं वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं। इनको किंगडम मोनेरा के अंतर्गत इंक्लूड किया गया है, ठीक है। अलग फाइलम में इसको अलग किंगडम ही अलग जगह दे दिया। जैसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म रखे हैं, बैक्टीरिया को रखा गया, फंगस को रखा गया, कुछ यूनिसेलुलर एल्गी को भी इंक्लूड किया गया, लाइक साइनोबैक्टीरिया या ब्लू ग्रीन एल्गी, है ना, इनको इंक्लूड किया गया है। तो तीन टाइप के ऑर्गेनिज्म ही इस पूरे वर्ल्ड में, उस पूरे विश्व में सर्वाइव कर रहे हैं, जीवित हैं, जिसमें plant, animal and micro organism. अब आप कहेंगे सर हम लोग भी तो हैं, तो मेरे बच्चों आपको पता होना चाहिए कि आप लोग हैं, हम लोग हैं, हम लोग भी एनिमल की कैटेगरी में आते हैं। अब ऐसा नहीं कि आप सभी के नाम गिनाने लगोगे कि डॉग, फिश, है ना, हैन, काउ, कैट, ये सारी की सारी सब सर्वाइव कर रही हैं, ऐसा नहीं है। इन सबको एक क्लास में रखा गया है, इन सबको एक सब फाइलम में इंक्लूड किया गया है, इन सबको एक फाइलम में रखा गया है। और हमारा जो क्लास है वो कौन सा है, क्लास मेमेलिया। तो हम क्लास मेमेलिया के अंतर्गत आते हैं, ह्यूमन बींग्स को क्लास मेमेलिया के अंतर्गत इंक्लूड किया गया। तो सबसे बाहर सेल की तरफ आते हैं। अभी देखिए पढ़ाने के लिए तो बहुत कुछ है और मैं चला भी जाता हूँ हायर क्लासेस में, तो मैं वापस आ जाता हूँ, ठीक है, लेकिन टच करके आ रहे हैं हर चीज को। अब देखिए सेल की बात करें तो सेल को सबसे बाहर हम क्या देखते हैं, सेल बाउंड्री देखते हैं। प्लांट सेल की बात करें या एनिमल सेल की बात करें, प्लांट सेल में आपको सेल मेम्ब्रेन के साथ साथ सेल वॉल भी देखने को मिलती है, राइट। और सेल मेम्ब्रेन जो होती है एनिमल सेल में मिलती है। तो सेल मेम्ब्रेन आपको केवल और केवल एनिमल सेल में मिलेगी और प्लांट सेल में, प्लांट सेल में आपको cell wall, cell wall plus, plus cell membrane दोनों मिलेगी। अब जैसे ही सेल बाउंड्री को आप हटाएंगे या आप इमेजिन करो कि आप सेल के अंदर जाना चाहते हो, तो सेल के अंदर जाएंगे तो कैसे जाएंगे? सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके। जब आप सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करके अंदर जाएंगे तो क्या मिलेगा? साइटोप्लाज्म। और साइटोप्लाज्म में तीन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स यहां पर होते हैं। First of all matrix, matrix ground liquid substance, ठीक है, जिसको मैट्रिक्स ग्राउंड लिक्विड सब्सटेंस कहने का मतलब क्या हो गया कि इसके अंदर कुछ लिक्विड सब्सटेंस भरा रहेगा जिसको हयालोप्लाज्म भी कहते हैं। और इन साइटोप्लाज्म के अंदर आपको सेल ऑर्गेनल्स देखने को मिलते हैं। सेल ऑर्गेनल्स कहने का मतलब mitochondria, Golgi body, ribosome, endoplasmic reticulum, etcetera etcetera, ठीक है, ये आपको देखने को मिलेंगे। एज वेल एज आपको सेल इंक्लूजन्स भी यहां पर देखने को मिलता है साइटोप्लाज्म में, नॉन लिविंग इंक्लूजन्स ऑफ, और या इसको हम क्या बोलते हैं, ड्यूटोप्लाज्म, ठीक है, ड्यूटोप्लाज्म। तो जो नॉन लिविंग इंक्लूजन्स होते हैं वो ड्यूटोप्लाज्म कहलाते हैं, वो भी आपको यहां पर देखने को मिलते हैं। थर्ड जो हमारा रहता है वो रहता है न्यूक्लियस, केंद्रक, जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। जैसे आपके कॉलेज में, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, सेल के अंदर किस तरीके से सारे फंक्शंस को कंट्रोल करता है न्यूक्लियस, वैसे आपके कॉलेज में आप कहीं से भी हो, ठीक है, उस कॉलेज के अंदर एक प्रिंसिपल होंगे और वो प्रिंसिपल सर क्या करते हैं, सबके ऊपर कमांड रखते हैं कि भाई कौन सा टीचर को क्या पढ़ाना है, कौन सी क्लास लेनी है, राइट, या किसको कहां पर भेजना है, कॉलेज में क्या काम होना है, कॉलेज में क्या इंस्ट्रक्शंस होने हैं, क्या वर्क होना है, कितने पीरियड्स लगने हैं, कब प्रैक्टिकल होना है, कब आपको ड्यूटी पे भेजना है। तो ये सारा काम प्रिंसिपल सर का होता है, वो मैनेज करते हैं और वो वर्क कराते हैं, वो अपने आप काम नहीं करते, वो करवाते हैं स्टाफ से। तो यहां पर भी ऐसा ही है, सेल के अंदर एक सेंटर है and this centre is called as nucleus. और इसके कई नाम हैं, इसके कई नाम हैं, controlling centre of the cell, master of the cell, है ना, या आप कुछ भी कह सकते हैं इसको, न्यूक्लियस को कई नाम है। जब न्यूक्लियस पढ़ाऊंगा तो वहां पर नाम भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो ये सारा का सारा जो न्यूक्लियस होता है सेल के अंदर जितने भी सेल ऑर्गेनल्स हैं उनसे काम करवाता है, प्रोटीन बनवाता है। काम करवाने का मतलब क्या है, प्रोटीन बनवाएगा, सेलुलर रेस्पिरेशन कराएगा, हार्मोन्स का सेक्रेशन कराएगा, एंजाइम्स का फॉर्मेशन करवाएगा, ये सब न्यूक्लियस का काम होता है। अब आप कहेंगे सर हार्मोन तो पिट्यूटरी ग्लैंड से सेक्रेट होता है, थाइमस ग्लैंड से सेक्रेट होता है, तो भैया बनी तो वो भी तो सेल की है, वो भी तो सेल से ही बनी है, बट उस एक पीस को, उस एक पार्ट को हमने नाम दे दिया है। पूरे बॉडी का फॉर्मेशन सेल से हुआ है मेरा बच्चा, याद रखिएगा। चलिए अगर हम लोग सेल ऑर्गेनल की बात करें तो सेल ऑर्गेनल में दो टाइप के ऑर्गेनल्स पाए जाते हैं। सेल ऑर्गेनल्स जो हैं वो दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। साइटोप्लाज्म में दो प्रकार के सेल ऑर्गेनल होते हैं, एक तो मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनल होता है, दूसरा मेम्ब्रेन लेस सेल ऑर्गेनल होता है। आता है क्वेश्चन एग्जामिनर अगर आगे तो पूछेगा आ, सेल पढ़ा है, हाँ ठीक है बताओ आ, सेल के अंदर जो मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनल है वो कितने प्रकार के हैं, कौन कौन से हैं? तो आप कहेंगे सर मैं, अच्छा मेम्ब्रेन बाउंड कहने का मीनिंग क्या होता है कि जिनके चारों तरफ मेम्ब्रेन पाई जाएगी। अब मेम्ब्रेन बाउंड भी दो टाइप का है, single membrane bound, double membrane bound. अभी अपन ने यहाँ पर दोनों टाइप का लिख दिया, सबको मिलाकर के लिख दिया। तो membrane bound cell organelle endoplasmic reticulum हो गया, mitochondria, Golgi body, lysosome, plastid, cilia and flagella, ठीक है। वहीं पर अगर अपन लोग बात करें मेम्ब्रेनलेस, तो मेम्ब्रेनलेस में आपका होता है सेंट्रोसोम, राइबोसोम, सेंट्रियोल। सेंट्रियोल का बहुत बड़ा फंक्शन होता है किसमें, सेल डिवीजन में, आगे बताऊंगा, ठीक है। सेल डिवीजन में सेंट्रियोल का बहुत बड़ा रोल होता है। ये क्या करता है, ये क्रोमोसोम्स को डिवाइड करने में सहायता करता है। और वहीं पर न्यूक्लियस की बात करें तो न्यूक्लियस में भी सबसे बाहर की तरफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होगी, न्यूक्लियोलस इसके सेंटर में होगा जो कि न्यूक्लियस को कंट्रोल करेगा, और क्रोमेटिन फाइबर्स, क्रोमोसोम्स पाए जाएंगे और उन्हीं क्रोमोसोम्स के ऊपर जेनेटिक मटेरियल या जेनेटिक इंफॉर्मेशन पाई जाती है, और इन्हीं क्रोमोसोम्स को ही हम डीएनए कहते हैं, ठीक है। क्रोमोसोम्स में क्या रहते हैं, डीएनए रहते हैं। That means यहाँ पर nucleic acid, nucleic acid, pentose sugar और phospho nucleic acid, pentose sugar. Nucleic acid कहने का मतलब ही हो गया कि पेंटोज शुगर यहाँ पर होगा, यानी शुगर पाई जाएगी, और नाइट्रोजनस बेस यहाँ पर पाया जाएगा, ठीक है। शुगर, नाइट्रोजनस बेस आपको यहाँ पर मिलेगा, ठीक है, जिससे यहाँ पर न्यूक्लियोसाइड एंड न्यूक्लियोटाइड का फॉर्मेशन होता है और ये डीएनए का फॉर्मेशन करता है। और डीएनए के ऊपर बीट्स लाइक स्ट्रक्चर में जी, जीन्स प्रेजेंट रहते हैं। तो ये तो बात हो गई हमारे कंपोनेंट ऑफ सेल की। अब एक बार हम लोग निगाह डाल लेते हैं प्लांट सेल कैसी होती है और एनिमल सेल कैसी होती है। तो देखो बच्चों, ये आपके सामने प्लांट सेल का यहाँ पर स्ट्रक्चर बना हुआ है, ठीक है। प्लांट सेल में कुछ खास बात है, आप याद रखें, प्लांट सेल में सबसे बाहर की तरफ क्या आपको मिलेगी, सेल वॉल मिलेगी, और सेल वॉल के ठीक नीचे आपको मिलेगी सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। और इसके साथ साथ आप याद रखेंगे कि प्लांट सेल में आपको एक और स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है जो कि है क्लोरोप्लास्ट। ये भी यहां पर इसका एक स्पेसिफिक कैरेक्टर को शो करता है। क्लोरोप्लास्ट भी क्या करता है, एक स्पेसिफिक कैरेक्टर को शो करता है। तो मैंने क्या बताया, इसमें आपको तीन चीज याद रखना है। कौन कौन सा, एक तो सेल वॉल यहां पर होगा, दूसरा सेल मेम्ब्रेन सेल वॉल के ठीक नीचे होगा, तीसरा यहां पर आपको क्लोरोप्लास्ट याद रखना है, और चौथा जो वैक्यूल होता है ना, वैक्यूल ये यहां पर काफी बड़ा होता है, काफी बड़ी होती है। जो वैक्यूल्स होती हैं वो प्लांट सेल में प्रेजेंट होती है, एनिमल में नहीं, ठीक है। एनिमल्स में जो वैक्यूल्स पाई जाती है वो फूड वैक्यूल्स के रूप में पाई जाती हैं, लेकिन प्लांट्स में जो वैक्यूल्स पाई जाती है वो ऑस्मो रेगुलेशन का काम कराती है एक्चुअल में, ठीक है। और सेंटर में कहीं आप देखेंगे यहाँ पर न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, और इसमें क्या भरा रहेगा, fluid, that is called cytoplasm, right. और डिफरेंट टाइप के आपको सेल ऑर्गेनल देखने को मिलेंगे, like Golgi bodies, Golgi vesicles, mitochondria, mitochondria, microtubules, है ना, ये सब आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। और न्यूक्लियस के अंदर आप देखेंगे क्या कि न्यूक्लियोलस प्रेजेंट रहता है, और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे राइबोसोम्स अगर रहेंगे तो उनको रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहेंगे, और नहीं होगा तो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहेंगे, तो राइबोसोम की प्रेजेंट एब्सेंस के कारण होता है। और यहाँ पर कुछ फ्री राइबोसोम्स भी प्रेजेंट होते हैं सेल के अंदर, जो कि प्रोटीन के फॉर्मेशन में सहायता करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, स्मूथ। तो ये तो प्लांट सेल की बात हो गई, प्लांट सेल की बात हुई। एनिमल सेल को देख लीजिए, एनिमल सेल में भी सेम सारा स्ट्रक्चर होता है, बट इसमें क्या नहीं होगा बच्चा, इसमें क्लोरोप्लास्ट नहीं प्रेजेंट होगा और सबसे बाहर की ओर सेल वॉल नहीं पाई जाएगी। हाँ, सेल मेम्ब्रेन आपको देखने को मिलेगी। सेल मेम्ब्रेन के साथ साथ आप इसके ठीक नीचे देखेंगे तो क्या मिलेगा, साइटोप्लाज्म आपको मिलेगा, और साइटोप्लाज्म में डिफरेंट टाइप के सेल ऑर्गेनेल देखने को मिलेंगे और सेंटर में कहीं पर आपको न्यूक्लियस देखने को मिलेगा। पेरीफेरी की तरफ होगा या सेंटर की तरफ होगा। न्यूक्लियस में न्यूक्लियोलस होगा और ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से चारों तरफ घिरा रहेगा। वहीं पर एक खास बात मैं आपको बता दूं, जिस तरीके से प्लांट सेल में क्लोरोप्लास्ट पाया जाता था उसी तरीके से यहां पर क्लोरोप्लास्ट की जगह पर सेंट्रोसोम पाया जाएगा। जगह उसकी तरह काम नहीं करेगा, लेकिन सेंट्रोसोम रहता है, क्लोरोप्लास्ट नहीं होगा लेकिन सेंट्रोसोम होगा, और प्लांट सेल में सेंट्रोसोम नहीं पाए जाते हैं। सेंट्रोसोम का मेन फंक्शन होता है सेल डिवीजन के समय क्रोमोसोम को बोथ अपोजिट पोल्स पर ले जाना, चाहे वो मियोसिस हो चाहे वो माइटोसिस हो। आगे जब मैं पढ़ाऊंगा तब समझ में आएगा, ठीक है। और इसमें smooth endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum भी प्रेजेंट रहेगा। साथ के साथ वैक्यूल्स होंगी यहाँ पर छोटी छोटी, जो कि फूड वैक्यूल के रूप में आपको देखने को मिलेंगी। माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट रहेगा, गोल्गी अपरेटस रहेगा, ठीक है, राइबोसोम्स प्रेजेंट रहेंगे और यहाँ पर लाइसोसोम्स भी प्रेजेंट होते हैं। इन सबका अपना अपना एक फंक्शन होता है, क्या होता है आगे बताऊंगा। तो आज के लिए इतना आप लोगों के लिए सफिशियंट रहेगा कि कंपोनेंट्स हो गया, then उसके बाद में सेल हमने देख लिया, प्लांट सेल कैसी है और एनिमल सेल कैसी है। अब थोड़ा सा और आगे हम डिटेल में जाते हैं तो सेल के ऊपर अब आपको लिखना क्या है। सर ये तो आपने हमको बता दिया, अब मुझे ये बताएं कि सेल जो है उसमें एग्जाम में क्या लिखें, है ना, एग्जाम में अगर सेल आ गया तो क्या लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने कुछ पॉइंट लिखे हुए हैं जो आप इजीली तरीके से लिख सकते हैं, आपकी बुक से ही मैंने इनको लिया है। पहला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, cell are the smallest function unit of body. Cell are the smallest functional unit of body. हमारी जो बॉडी है उसकी सबसे स्मॉलेस्ट फंक्शनल यूनिट होती है कौन, सेल, पहली बात। दूसरी बात देखिए यहां पर बताया गया है कि they are grouped together to form tissue. अब देखिए सेल जो होता है, अब यहां पर समझो, ये थोड़ा पॉइंट आपको कंफ्यूज करेगा लेकिन मैं क्लियर करता हूं पूरे पॉइंट को। They are group together to form tissue, रट्टा नहीं मारना है, समझना है। टिश्यू को फॉर्म करेगा सेल, यानी कि सेल क्या करेगा, डिवाइड करेगा। सेल डिवाइड करेगा तभी तो ग्रुप बनाएगा भाई। सेल ने डिवीजन किया तभी तो a group of structure, a group of cells structure बनेगा, एंड टुगेदर और कॉल्ड, इन सभी को मिलाकर के हमने क्या कहा, टिश्यू।
तो भैया टिश्यू जो होते हैं इनके अंदर एक स्पेसिफिक फंक्शन होता है। Tissue level grade of body organisation पाया जाता है डिफरेंट ऑर्गेनिज्म है। जैसे आप फाइलम प्रोटोजोन्स की बात करें, मैं आपको थोड़ा सा डीप लेकर के जाता हूँ, बेसिक लेवल में लेकर के जाता हूँ। फाइलम प्रोटोजोआ से लेकर के कॉर्डेट तक की अगर हम बात करें तो फाइलम प्रोटोजोन्स में सिंगल सेल बॉडी पाया जाता है। That means एक कोशिका के द्वारा, एक सेल के द्वारा ही पूरी बॉडी की एक्टिविटी को कराया जाता है। लाइक फॉर एग्जाम्पल्स कौन कौन से ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो सिंगल सेल के ही बने होते हैं? माइक्रो ऑर्गेनिज्म यार, प्रोकैरियोट्स आप देखिए ना, कितने जितने भी आपको यहाँ पर बैक्टीरिया दिखाई दे रहे हैं तो प्रोकैरियोट्स के अंदर ही आते हैं, सिंगल सेल हैं। वहीं पर एंटअमीबा हिस्टोलिटिका, एंटअमीबा जिंजिवालिस, इनसे क्या होता है? डिजीज कॉज होता है, अमीबियासिस हो जाता है, है ना, पायरिया मुंह में हो जाता है एंटअमीबा जिंजिवालिस के कारण। तो जितने भी यहाँ पर प्रोटोजोन्स है, ये प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, ये भी एक प्रकार का प्रोटोजोन ही है जिससे आपको जो है ना मलेरिया कॉज होता है, है ना। तो जितनी भी डिजीज कॉजिंग प्रोटोजोन्स हैं या सेल्स हैं वो प्रोटोजोन के रूप में होते हैं, वो सिंगल सेल ही होते हैं बच्चा। वो कैसे होते हैं? Single cell. तो जो एक सेल के अंदर एक्टिविटी होती है वो सारी एक्टिविटी धीरे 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 एडवांस फॉर्म में हमारे अंदर तक भी देखने को मिली है। हमारे अंदर सारा एक्टिविटी जितना भी सिस्टम होता है वो सेल के अंदर होता है। जैसे कि हमारे अंदर सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, सेल में भी साइक्लोसिस होता है, घूर्णन की अवस्था होती है, यहाँ पर सेल के अंदर साइटोप्लाज्म घूमता रहता है चारों तरफ। हमारे अंदर रिप्रोडक्शन होता है, सेल भी रिप्रोड्यूस करती है, एक सेल से दो सेल बनाती है, हम लोग रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। हमारे अंदर एक्सक्रीशन होता है तो सेल भी क्या करता है, वेस्ट मटेरियल को बॉडी के बाहर निकालता है, है ना। सेल भी वेस्ट मटेरियल को बॉडी के बाहर बाई एक्सोसाइटोसिस प्रोसेस बॉडी के बाहर इसको निकालेगा। हम लोग डाइजेशन करते हैं तो सेल भी डाइजेशन करती है। कैसे करेगी? इनमें दो टाइप का होगा, intracellular digestion, extracellular digestion. Intracellular digestion में क्या होगा कि सेल ने क्या किया, फैगोसाइटोसिस के प्रोसेस के थ्रू कुछ पोर्शन को खाएगा, कुछ सब्सटेंस को लेगा और वो वेसिकल्स के रूप में, फूड वेसिकल्स के रूप में उसके सेल के अंदर जाएगा और उसके अंदर डाइजेशन होगा। Then जो भी यूजफुल मटेरियल होगा उसको लेगा, ग्लूकोज ही यूजफुल मटेरियल होगा उसको लेगा और देने के बाद में वेस्ट मटेरियल को बॉडी के बाहर निकाल देगा। सेल पिनोसाइटोसिस के प्रोसेस के थ्रू भी सब्सटेंस को लेती है, यानी कि जो सब्सटेंस है, सब्सटेंस अगर मान लो कोई हार्ड सब्सटेंस है, अमीबा सेल को उसको खाना है, तो अमीबा ने या फंगस सेल ने क्या किया, अपने एंजाइम को उस सब्सटेंस के ऊपर डाल देगा। जैसे मान लो ये फंगस है और यहाँ पर कुछ ही हार्ड सब्सटेंस है, इस फंगस ने क्या किया, अपने एंजाइम को, अपने एंजाइम्स को यहाँ पर एक्सक्रीट किया। ये जो सॉलिड सब्सटेंस है चेंज हो जाएगा लिक्विड सब्सटेंस में, एंड ये फंगस क्या करेगा, इस लिक्विड सब्सटेंस को पिनोसाइटोसिस के द्वारा अपने अंदर ले लेगा। तो सेल के अंदर हो तो रहा है डाइजेशन, है ना। तो सारी एक्टिविटी जो हमारे अंदर होती है वो सेल के अंदर होती है, लेकिन धीरे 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 इवोल्यूशनरी प्रोसेस के थ्रू ठीक है, इवोल्यूशन के थ्रू जो प्रिमिटिव ऑर्गेनिज्म से मोस्ट एडवांस ऑर्गेनिज्म बने हैं उनकी तरफ आप जब मूव करेंगे तो कैसे होंगे? देखिए सेल ने काम किया और सेल क्या करेगी, डिवाइड करेगी एंड पूरे ग्रुप को, सेल के डिवीजन के बाद में जो पूरा ग्रुप बनेगा उसको हम क्या कहेंगे, टिश्यू कहेंगे। तो tissue level of body organisation भी पाया जाता है, लाइक आपका पोरीफेरा, फाइलम पोरीफेरा। इसमें कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म रखे गए हैं जिनका बॉडी का जो फॉर्मेशन होता है, जो बॉडी होता है वो सेलुलर लेवल का होता है, cellular level grade of body organisation. फिर टिश्यू लेवल आगे सीलेंट्रेट्स में, ठीक है। तो they are group together from together to from form tissue, each of which has a specialised function. प्रत्येक जो टिश्यू होगा, हर एक टिश्यू का, हर एक सेल का जो ग्रुप होगा, टिश्यू होगा, वो एक स्पेसिफिक फंक्शन को क्रिएट करेगा। फॉर एग्जांपल ब्लड, आपको पता है ब्लड क्या होता है हमारे बॉडी के अंदर? अरे सर ब्लड कैसे, ब्लड का टिश्यू है? हाँ भैया, blood is the connective tissue of the body, ठीक है, ये कनेक्टिव टिश्यू है हमारे बॉडी का। मसल्स, जितनी भी मसल्स हमारे अंदर, ये भी तो सेल से ही डिवाइड होकर के बनी है। बोन्स, ये क्या है, टिश्यू के फॉर्म में ही फॉर्म हुए हैं, टिश्यू के रूप में ही बने हैं। पर देखिए लिखा हुआ डिफरेंट टिश्यू आर ग्रुप्ड, यानी कि डिफरेंट टाइप के जो टिश्यू हैं ये सब क्या करेंगे, ग्रुप्ड होंगे, आपस में मिलेंगे। ब्लड, मसल्स, बोन सब आपस में मिलेंगे और क्या बना देंगे, टुगेदर द फॉर्म ऑर्गन। और ये क्या बना देते हैं, ऑर्गन बनाते थे। For example heart, stomach, brain, eye, है ना, heart, stomach, brain, eye, lungs, kidney, testis, ovary, ये सारा का सारा स्ट्रक्चर बनाएगा कौन, टिश्यू आपस में मिलने के बाद में। तो tissues are grouped together form organ, then organ are grouped, ठीक है, ऑर्गन आपस में मिलेंगे and together to form system. और ऑर्गन जो है वो आपस में मिलने के बाद में एक सिस्टम का फॉर्मेशन कर देते हैं। And each of which perform a particular function that maintain homeostasis and contribute to the health of the individual. और ये जितना भी ऑर्गन सिस्टम बना है या जो भी परफॉर्म होगा बॉडी के अंदर पार्टिकुलर फंक्शन होगा, ये सारे के सारे ऑर्गन सिस्टम आपस में मिलकर के जो पर्टिकुलर एक फंक्शन को क्रिएट करेंगे, ये हमारे बॉडी के अंदर होम्योस्टेसिस को बनाएंगे, मेंटेन करेंगे। Like homeostasis, what what homeostasis, तो होम्योस्टेसिस मींस कि हमारे बॉडी के अंदर जो भी फंक्शन हो रहा है, लाइक लंग्स का अलग फंक्शन होता है, रेस्पिरेट रेस्पिरेशन का अलग फंक्शन होता है, वो रेस्पिरेटरी सिस्टम के थ्रू कराया जाता है, लाइक लंग्स होता है, नोज होता है, सर्कुलेटरी सिस्टम अलग होता है, सर्कुलेशन अलग तरीके से होता है, हार्ट के थ्रू पंप किया जाता है ब्लड को, कहां पर, when, आर्टिक वेन, आर्टरी और कैपिलरीज में, जो पूरे बॉडी में इसको भेजेगा। Stomach, that means digestive system के थ्रू, डाइजेस्टिव सिस्टम में स्टमक यहाँ पर प्रेजेंट रहता है लेफ्ट साइड में, हम जो भी खाते हैं उसको डाइजेस्ट करने का काम करता है, है ना। ब्रेन हमको कॉन्शियसनेस करता है, समझाता है, नर्वस सिस्टम को प्रोवाइड करता है, ठीक है, न्यूरॉन्स को बनाता है। तो ये सारा का सारा जब ऑर्गन सिस्टम आपस में मिलकर के काम करेगा तो एक जो इंडिविजुअल है उसकी हेल्थ के लिए ये सफिशियंट होता है, उसकी हेल्थ को प्रोत्साहित करता है, ठीक है, उसकी हेल्थ को क्या करता है बच्चा, प्रोत्साहित करता है। तो सारे के सारे सिस्टम जो होते हैं वो बनने के बाद में ऑर्गन, सारे के सारे जो ऑर्गन होते हैं एक सिस्टम बनाने के बाद में आ, अंग जो होते हैं वो सिस्टम बना, ऑर्गन जो होते हैं सामूहिक आपस में कंट्रीब्यूट होकर के एक सिस्टम बनाते हैं, ठीक है, और ये होम्योस्टेसिस को जो होता है बनाए रखता है। और जो ह्यूमन है या जो इंडिविजुअल है उसके स्वास्थ्य में, उसके हेल्थ में क्या करता है, यूजफुल एक्टिविटी को प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ है फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि the digestive system is responsible for taking in digestion, ठीक है, digestive system is responsible for taking in digestion and absorbing food, digestion and absorbing food, यानी कि फूड के डाइजेशन के लिए और उसके एब्जॉर्प्शन के लिए हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम क्या होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है। And which involve a number of organ, ठीक है, इसके अंदर डिफरेंट टाइप के ऑर्गन भी इन्वॉल्व होते हैं, जैसे कि डाइजेस्टिव सिस्टम में माउथ से लेकर के एनस तक पूरा एलिमेंट्री कैनाल है, लेकिन इसके साथ साथ लीवर के थ्रू डिफरेंट टाइप के एंजाइम सेक्रीट होते हैं, पेनक्रियाज के थ्रू डिफरेंट टाइप के एंजाइम सेक्रीट होते हैं, ठीक है, गॉल ब्लेडर के थ्रू डिफरेंट टाइप के एंजाइम सेक्रीट होते हैं, जो कि फूड के डाइजेशन में क्या करते हैं, सहायता हेल्प करते हैं, ठीक है। तो वही बताया गया which involve a number of organ including the stomach and intestine, ठीक है, स्टमक और इंटेस्टाइन भी इसमें इंक्लूड रहता है, राइट। तो यहां पर देखिए कुछ इस तरीके से प्रोसेस होगा, लाइक अब मैं यहां पर पूरा आपको समझाई दे रहा हूं कि सेल कैसे बने होंगे। तो देखिए इवोल्यूशनरी फॉर्म में जब इवोल्यूशन का प्रोसेस हुआ होगा, आप लोगों ने पढ़ा था ट्वेल्थ में इवोल्यूशन चैप्टर, तो उस इवोल्यूशन चैप्टर में आपने थ्योरी ऑफ बायोजेनेसिस को समझा होगा, फिर उसके बाद में केमिकल इवोल्यूशन को देखा, that means modern hypothesis of origin of life जो दिया गया है, ठीक है, मॉडर्न हाइपोथेसिस जिसमें स्टैनले मिलर ने अपना एक एक्सपेरिमेंट किया था, जिससे उन्होंने बताया कि जो ऑर्गेनिज्म या इस पृथ्वी पर जीवों की जो उत्पत्ति हुई है या ऑर्गेनिज्म का जो ओरिजिन हुआ है, राइट, वो ऑर्गेनिक मैटर से हुआ है। तो ऑर्गेनिक मैटर में सबसे पहले क्या रहे होंगे, एटम्स का फॉर्मेशन हुआ होगा। एटम्स आपस में मिलकर के क्या बनाए होंगे, मॉलिक्यूल्स बनाए होंगे, like atom, carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, ये सारे आपस में मिले होंगे। जैसे कार्बन और ऑक्सीजन मिला तो कार्बन डाइऑक्साइड बन गया। जितना ऑक्सीजन और हाइड्रोजन पहले बना होगा तो वो सब आपस में यूनाइट करके वाटर बना दिया। आपको पता है two molecules of hydrogen and one molecules of oxygen together form a water molecule बना दिए ना, तो मॉलिक्यूल्स बना। और आपको पता है कि उस समय, आज से करोड़ों साल पहले की अगर हम लोग बात करें तो उस समय जो हमारा अर्थ था ये बहुत ही ज्यादा हॉट था, गर्म था, जिसकी वजह से जितना वाटर यहाँ पर बना होगा वो वेपर्स के फॉर्म में बन गया होगा। वाटर जब वेपर्स में चेंज हुआ होगा तो आपको पता है वेपर कहाँ जाता है, ऊपर की तरफ।
वाष्प जो होती है वो ऊपर जाती है और ऊपर आसमान में जाकर के क्या बनाए होंगे, क्लाउड बनाया होगा, बादल बनाए होंगे। और बादल में क्या गजर, ग-, गरजता है, बिजली। और बिजली गरजने से क्या होता है, बरसात होती है, है ना। देख, गरजने वाले बरसते नहीं, बरसने वाले गरजते नहीं, एक फॉर्मूला अपना, अपनाते हैं लोग। तो, अ, बरसात जब होता है, रेनी सीजन आते हैं, तब बहुत ज्यादा बिजली कड़कती है, जिससे डिफरेंट टाइप के मॉलिक्यूल्स और बने होंगे और ये एक्चुअल में केमिकल लेवल हो गया, ठीक है। तो मॉलिक्यूल्स ने और भी कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन किया होगा, like amino acids, protein, lipid, fat, इन सबको बनाया होगा, राइट। और इनको बनाने के बाद में ये जो मॉलिक्यूल्स हैं, ये मॉलिक्यूल्स यूनाइट होकर के एक सेलुलर लेवल का फॉर्मेशन किए होंगे, एक सेल का फॉर्मेशन। अभी क्या है कि कोएसरवेट्स बने, अभी मैं और डिटेल अगर जाऊं तो इसके बाद में क्या होगा, कोएसरवेट्स बने होंगे, वो कोएसरवेट्स को बायोन्ट बनाए होंगे जिनको प्रोटोसेल कहा होगा। प्रोटोसेल प्रोकैरियोट्स, अ, में चेंज हुए होंगे, प्रोकैरियोट्स से यूकैरियोट्स का फॉर्मेशन हुआ होगा और यूकैरियोट्स एक सिंगल सेल थी और उस सेल में डिवीजन हुआ, ठीक है, और उसने सेलुलर लेवल स्ट्रक्चर बनाया। तो ये एक देखो सेल बन गई, एक स्मूथ, एक स्मूथ मसल सेल्स यहां पर या सेलुलर लेवल यहां पर सेल्स फॉर्म हुआ और इस सेल ने क्या किया, यूनाइट करके डिफरेंट टाइप के टिश्यूज को बनाया। तो आ smooth muscle tissues, आ smooth muscle tissues आपस में यूनाइट करके ये बहुत सारे सेल्स ने आपस में यूनाइट किया होगा और क्या बना दिया, टिश्यू। एंड टिश्यू क्या बनाते हैं बच्चों, टिश्यू बनाते हैं organ level system, like stomach, heart, brain, lungs, kidney, इन सब का फॉर्मेशन किया होगा। और ये सारे के सारे जो ऑर्गन हैं ये आपस में मिलकर के एक सिस्टम लेवल को बनाए होंगे, ठीक है। जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम का देखो स्टमक है तो स्टमक एक बनाया जा रहा ना, एक बनाया जा रहा, तो इस सिस्टम ने क्या होगा, इस ऑर्गन लेवल ने क्या किया होगा, इस स्टमक ने क्या होगा, इसोफेगस से ऊपर की तरफ माउथ का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है, यहां पर लीवर का भी फॉर्मेशन हो गया, स्टमक से ठीक यहां पर आप देख रहे हैं पैनक्रियाज का भी फॉर्मेशन हो गया, इंटेस्टाइन जिसमें लार्ज इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, ये लीवर, ठीक है, then उसके बाद में rectum, rectum canal and anus, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा माउथ से लेकर के एनस तक, माउथ से लेकर के एनस तक का पूरा फॉर्मेशन हुआ होगा। तो ये क्या बन गया, सिस्टम बन गया, ऑर्गन सिस्टम, एक पूरा सिस्टम डेवलप हो गया बॉडी में। और इसी तरीके से कई सिस्टम आपस में बने, like nervous system, digestive system, circulatory system, है ना, नर्वस सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, इन सारे के सारे सिस्टम्स ने आपस में मिलकर के एक ह्यूमन बींग्स का फॉर्मेशन किया होगा। या ह्यूमन बींग्स को हम पढ़ रहे हैं तो ह्यूमन बता रहे हैं, या डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन किया होगा, like dog, cat, lion, buffaloes, इन सबका क्या हुआ होगा, इसी तरीके से फॉर्मेशन हुआ होगा। तो देखिए एटम से ही, मतलब आप देखें एक सेल से तो फॉर्मेशन होता है, लेकिन सेल का भी फॉर्मेशन अगर आप देखें तो डिफरेंट टाइप के एटम से होता है। क्योंकि हमारे सेल के अंदर आप देखें अगर केमिकल कंपोजिशन पर अगर आप जाएं तो सेल के अंदर आप देखेंगे कि C six H twelve O six जो ग्लूकोज मॉलिक्यूल होता है, इसको हमारे सेल के अंदर सेलुलर रेस्पिरेशन के थ्रू तोड़ा जाता है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में इसको तोड़ दिए और क्या बना लेते हैं, एनर्जी एटीपी के फॉर्म में। तो प्रोटीन का अगर आप देखें तो अमीनो एसिड्स से मिलकर के बना है protein, twenty type of amino acids together form one molecule of protein, है ना। तो इस तरीके से प्रोटीन का भी फॉर्मेशन हो गया। तो केमिकल कंपोजिशन पे अगर आप सेल को देखें तो केमिकली हम ऑर्गेनिक लेवल पे ही डेवलप हुए हैं, ठीक है, और एटम से ही हमारा क्या हुआ, विकास हुआ है, इवोल्यूशन हुआ है, ऐसा इवोल्यूशनरी बायोलॉजी में कहा गया है। तो I hope बच्चों यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको मैं नहीं छोड़ूंगा, मैंने कहा ना छोड़ूंगा कुछ नहीं, जो मुझे पसंद है वो मुझे आपको बताने हैं कि ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, लेकिन डिफरेंट टाइप के जो एग्जाम आप देंगे, जैसे कि आप नर्सिंग करने के बाद में या A N M G N M करने के बाद में एक मेडिकल एग्जाम होता है आपका, तो उस एग्जाम के थ्रू आप सेलेक्ट होंगे, है ना, कि भाई सी एच ओ में आपको लगना है कि नहीं। अभी तो मेरिट बेस पे हो गया था सी एच ओ में, चाइल्ड हेल्थ ऑफिसर में, अभी क्या है कि उसमें भी एग्जाम हो गया है, आप स्टाफ नर्स के लिए फॉर्म भरते हैं, तो उस सब, उन सब के लिए भी तो आपको प्रिपेयर होना ही है ना। ऐसा थोड़ा नर्सिंग कर लिए, हाँ ये सब हो गया खत्म बात, जो बुक में दिखा वो पढ़ा ही नहीं, वो समझा ही नहीं। क्लासेस में यहाँ पर वो चीज़ समझेंगे। आपके कॉलेज में क्या हो रहा है आप अच्छे से जानते हैं, वहां पर इतना काम दे दिया जाता है कि इतना ज्यादा काम होता है कि आप टाइम ही नहीं निकाल पाते, लेकिन फिर भी अगर आप टाइम निकालें तो इन क्लासेस को जरूर देखें, इससे आपका नॉलेज बिल्ड होगा, हंड्रेड परसेंट डेम श्योर मैं बता रहा हूं बच्चों। देखिए पहला पॉइंट यहां पर आपको याद रखना है, फादर ऑफ साइटोलॉजी, तो आप कहेंगे Robert Hooke. Father of modern cytology Carl, Carl P Swanson, तो मॉडर्न साइटोलॉजी के तो पापा हैं, वो कौन है, कार्ल पी सॉन्सन है। फादर ऑफ इंडियन साइटोलॉजी, अब इंडिया में भी तो साइंटिस्ट पैदा हुए हैं, तो कौन है, अरुण कुमार शर्मा जी हैं। Father of microbiology Antony von Leeuwenhoek साहब हैं। National centre of cell science कहां पर है, तो पुणे में है। इंस्टीट्यूट ऑफ लाइफ साइंस कहां है, भुवनेश्वर में, याद रखिएगा। Advance centre for the cell and chromosome research कहां है, कोलकाता में है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी कहां है, न्यू दिल्ली में है। Centre of cellular and molecular biology कहां है, हैदराबाद में। International centre for genetic engineering and biotechnology यानी कि आई सी जी ई बी कहां है, न्यू दिल्ली में है। तो इस तरीके से बेटा आज की क्लास हमारी ये कंप्लीट होती है। I hope आपको ये समझ में आई होगी। अगर समझ में आई है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए। यहाँ पर हमारी तो क्लास आएंगी ही कुछ टॉपिक को लेकर के, ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर के। बाकी आपकी जो फेवरेट मैम है शिवानी मैम, उनके द्वारा भी बहुत सारे लेक्चर्स को लिया जाएगा, ठीक है। तो उनकी भी क्लास करने के लिए आपको सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करना पड़ेगा हमारा चैनल, बेल आइकन दबाना पड़ेगा, जिससे जब भी वीडियो लेक्चर अपलोड होगा वो आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। टेक केयर, बाय बाय।